ರಾಮನವಮಿ ಹಬ್ಬದ ಶುಭಾಶಯಗಳು. 5 साल से नरेंद्र मोदी देश का चौकीदार बने घूम रहा है। सेल्फ स्टाइल, सेल्फ स्टाइल चौकीदार। जहां भी जाता है नरेंद्र मोदी कहता है मैं चौकीदार हूं और जनता कहती है चौकीदार, चौकीदार, चौकीदार। जहां भी जाते हैं कहते हैं मैं चौकीदार, जनता कहती है चौकीदार चोर। और अभी तक नरेंद्र मोदी जी को समझ नहीं आई बात। चुनाव लड़े थे, 3 वायदे किए, प्रधानमंत्री मत बनाओ, चौकीदार बनाओ, 15 लाख रुपए हर बैंक अकाउंट में डालूंगा। याद है आपको? याद है ना? अच्छा, मिल गए? मिल गए 15 लाख। 2 करोड़ युवाओं को रोजगार दूंगा। मिल गया 2 करोड़ युवाओं को रोजगार। किसान को सही दाम दूंगा। मिल गया किसान को सही दाम। नरेंद्र मोदी जी, चौकीदार, चौकीदारी आपने किसके की? आपने कभी किसी किसान के घर के सामने चौकीदार देखा है? कभी देखा है किसान के घर के सामने चौकीदार? बेरोजगार युवा के घर के सामने चौकीदार देखा है? मजदूर के सामने, मजदूर के घर के सामने चौकीदार देखा है? चौकीदार Anil Ambani के घर के सामने होता है। चौकीदार हिंदुस्तान के 15-20 सबसे अमीर लोगों का चौकीदार है, सही है ना? तो चौकीदार जी ने वायदा किया था 15 लाख रुपए हर बैंक अकाउंट में। कभी-कभी मैं भी उनके भाषण देख लेता हूं। मैंने सुना चौकीदार 15 लाख देना चाहता है। उसके बाद मर्डर अक्यूज्ड अमित शाह कहता है ये तो जुमला था, झूठ था, ये तो हमने ऐसे ही बोला था। तो मैंने सोचा मैं पता लगाऊं क्या हिंदुस्तान के गरीब लोगों को हिंदुस्तान की सरकार पैसा दे सकती है, हां या ना। तो मैंने congress party के इकोनॉमिस्ट को, थिंक टैंक को बुलाया और मैंने उनसे सवाल पूछा। मैंने उनसे कहा देखिए चौकीदार झूठ बोल गया, हमारे देश के दिल में चोट पहुंची। गरीबों को लगा था कि बैंक में पैसा आएगा, नहीं आया, धोखा हुआ। मगर मुझे यह बात अच्छी नहीं लगी कि हमारे देश की जनता ने सपना देखा कि बैंक में, गरीबों के बैंक में पैसा आएगा और नरेंद्र मोदी ने वो सपना तोड़ा। मैंने एक इकोनॉमिस्ट, कांग्रेस इकोनॉमिस्ट से कहा, थिंक टैंक से कहा, एक बात मुझे बताओ, नरेंद्र मोदी ने 15 लाख नंबर दिया था, झूठा था, आप मुझे सच्चा नंबर बताओ। आप पूरा कैलकुलेशन करो, दुनिया के सबसे बेहतर इकोनॉमिस्ट से जाके पूछो। मैं ये जानना चाहता हूं कि हिंदुस्तान के 20% गरीब लोगों के बैंक अकाउंट में क्या हिंदुस्तान की सरकार पैसा डाल सकती है, और अगर डाल सकती है तो कितना? और मुझे झूठ मत बोलना, मुझे 15 लाख नहीं सुनना, मुझे सच्चाई चाहिए। एक शर्त है, हिंदुस्तान की अर्थव्यवस्था नष्ट नहीं होनी चाहिए। इतना पैसा नहीं देना है जिससे हिंदुस्तान की पूरी इकोनॉमी ठप हो जाए, मगर पैसा देना है। आप जाइए, पता लगाइए, नंबर दीजिए मुझे। 5 महीने बाद वो वापस आए, कागज पे उन्होंने मुझे एक नंबर लिख के दिया, ऐतिहासिक नंबर, शानदार नंबर, धमाके का नंबर, 72,000 रुपए। साल के 72,000 रुपए, 5 साल के 3,60,000 रुपए। यह है सच्चाई भाइयों और बहनों। नरेंद्र मोदी ने कहा 15 लाख देंगे, झूठ। हमने पता लगाया है, कैलकुलेशन किया है, हिंदुस्तान के 20% सबसे गरीब लोगों के बैंक अकाउंट में 2019 के चुनाव के बाद congress party 3,60,000 रुपए 5 साल के अंदर डाल देगी।